दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इकाई 5 के बारे में, जिसका नाम है औपनिवेशिक काल में शिक्षा का साहित्य। 15 नंबर का दोस्तों आपका ये यूनिट है, तो यहाँ से छोटे क्वेश्चन भी कुछ बनेंगे और बड़े क्वेश्चन भी दोस्तों। तो सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम यहाँ देखने वाले हैं, तो Video को बिना स्किप किए हुए आपको देखना है। सारे जो क्वेश्चन है वेरी इंपॉर्टेंट है। तो आइए चलते हैं। पहला जो इंपॉर्टेंट प्रश्न है, 1813 के चार्टर एक्ट का ऐतिहासिक महत्व क्या है? DElEd 2016 में क्वेश्चन आया है, वेरी इंपॉर्टेंट। 1813 के चार्टर एक्ट का ऐतिहासिक महत्व है। इस अधिनियम द्वारा ग्रांट और मिशनरियों के समर्थन दो दशक तक इस अधिनियम को बनवाने में सफल रहे। इसके बाद बड़ी संख्या में अंग्रेजी विद्यालयों की स्थापना की गई। इस अधिनियम के द्वारा भारत में शिक्षा देने का जिम्मा कंपनी का माना गया। शैक्षिक कार्यों के लिए धनराशि निश्चित कर दी गई। इस तरह भारत में आधुनिक शिक्षा की नींव रखी गई। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अंग्रेजी शिक्षा के विस्तार का मुख्य कारण क्या था? पहला जो मुख्य कारण है, मिशनरी विद्यालयों में अंग्रेजी को लोकप्रिय बना दिया। और दूसरा जो महत्वपूर्ण कारण कारक है, राजा राम मोहन राय ने अंग्रेजी साहित्य और विज्ञान का अध्ययन करने पर जोर दिया। नंबर तीन कारण है, कंपनी में ऊंचे पद पाने के लिए अंग्रेजी पढ़ना आवश्यक था। नंबर चार जो कारण है, 1833 में कलकत्ता मदरसा और आगरा कॉलेज में अंग्रेजी की कक्षाएं खोल दी गई। नंबर पांचवा है, दिल्ली और बनारस में अंग्रेजी विश्वविद्यालय अंग्रेजी विद्यालय स्थापित किए गए। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न है, राजा राम मोहन राय द्वारा राजा राम मोहन राय सरकार द्वारा संस्कृत विद्यालय खोले जाने के खिलाफ क्यों थे? क्या वे संस्कृत के खिलाफ थे? इसका राइट आंसर होगा, राजा राम मोहन राय की शिक्षा के प्रति विशेष रुचि थी। वे स्वयं अरबी, फारसी और संस्कृत समेत छह भाषाओं के ज्ञाता थे। राजा राम मोहन राय उन भारतीयों में से थे जिन्होंने पाश्चात्य विज्ञान, तर्कवाद, मानवतावाद आदि को भारतीय परंपरा में आत्मसात करने का प्रयास किया। वे एक और संस्कृत व अरबी फारसी ग्रंथों के प्रकांड ज्ञाता थे और उनका अंग्रेजी व बांग्ला में अनुवाद किया, तो दूसरी ओर आधुनिक विज्ञान आदि को भारतीय भाषाओं में उपलब्ध करवाया। वे संस्कृत भाषा के खिलाफ नहीं थे। यह तथ्य उनके द्वारा लॉर्ड एमहर्स्ट को लिखी गई चिट्ठी में प्रकट होता है। उसमें उन्होंने कहा है कि संस्कृत भाषा एक अत्यधिक कठिन भाषा है जिसमें पारंगतता हासिल करने में जीवन भर लग जाता है, जिस कारण यह जनसामान्य के बीच ज्ञान के प्रसार में एक बाधा बनी हुई है। इसके अतिरिक्त यह विद्यार्थी या समाज के लिए व्यावहारिक रूप से उपयोगी नहीं है। उनका विचार था कि अगर संस्कृत भाषा का संगठन संरक्षण जरूरी है तो यह योग्य विद्वानों को वजीफा देकर किया जा सकता है। वे भारत को एक आधुनिक देश बनाना चाहते थे, इसलिए वे व्यावहारिक रूप से उपयोगी शिक्षा को ही स्वीकार करने के पक्ष में थे।
अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ज्योतिबा फूले के शिक्षा के कार्यों का वर्णन कीजिए। डी एल एड दो हज़ार पंद्रह में क्वेश्चन आया है, वेरी इंपॉर्टेंट। तो आइए देखते हैं इसका आंसर क्या है। ज्योतिबा फूले का जन्म हुआ 11 अप्रैल 1827 को महाराष्ट्र के सतारा जिले में। उनके पिता गोविंदराव पुणे में सब्जी बेचने का काम करते थे। उनके पिता का नाम था गोविंदराव और वो पुणे में सब्जी बेचने का काम करते थे और माली जाति के थे। ज्योतिबा फूले पुणे के ब्राह्मणों के जातिवादी व्यवहार से आहत थे और जातिगत भेदभावों के खिलाफ संघर्ष को अपना जीवन आदर्श बना लिया था। 1848 में पुणे में उन्होंने शूद्र और निम्न जातियों की स्त्रियों और बालिकाओं के लिए एक स्कूल खोला। उनके कई ब्राह्मण मित्रों ने भी इसमें सहयोग दिया। सावित्रीबाई ने इसके साथ ही, सावित्रीबाई तो इसके साथ थी ही। स्वाभाविक है कि इसका बड़ा विरोध हुआ, लेकिन ज्योतिराव ने इसका मुंहतोड़ जवाब देते हुए मनुस्मृति व अन्य ग्रंथों की इन व्यवस्थाओं को काल्पनिक बताया जिसमें शूद्रों को विद्या प्राप्त करने का निषेध था। उन्होंने कहा कि इन धर्म ग्रंथों और स्मृतियों को नकार दो जिसमें शूद्रों को ज्ञान प्राप्त करने के सहज मानवीय और प्राकृतिक अधिकार से वंचित किया गया है। अठारह सौ इक्यावन में इन्होंने पुणे में ही शूद्र और अछूत मानी गई बालिकाओं के लिए एक और विद्यालय खोला। सावित्रीबाई को इस विद्यालय का कार्यभार सौंपा गया। वे इसकी मुख्याध्यापिका बनी। इन प्रयासों के चलते उनके को साथ कुछ लोग जुड़ने भी लगे और उन्हें सहयोग मिलने लगा, किंतु उनके सहयोगियों को भी विरोध का सामना करना पड़ा। इस तरह के विचारों और कार्यों का विरोध ज्योतिराव के परिवार के लोगों ने भी किया, जिसकी वजह से उन्हें घर से निकाल दिया गया। फूले द्वारा संचालित विद्यालय को प्रबंध समिति के सक्रिय सदस्यों में से एक विष्णु पंडित विष्णु शास्त्री पंडित विधवा विवाह के लिए आगे आए। इसके बाद फूले ने सितंबर अठारह सौ इक्यावन में शूद्र, दलित और ऊंची जातियों के गरीब स्त्री पुरुषों को साक्षर बनाने के लिए ज्योतिबा फूले ने पुणे में एक रात्रि विद्यालय खोला। अगला प्रश्न है, पंडित रमाबाई सरस्वती के बारे में विस्तार से आपको वर्णन करना है। डी एल एड दो हज़ार पंद्रह में क्वेश्चन आया है और इसके अथवा में क्वेश्चन बन रहा है कि शारदा सदन का संक्षिप्त विवरण दीजिए। पंडित रमाबाई सरस्वती एक ओजस्वी वक्ता थी। सार्वजनिक सभाओं में वे धर्म ग्रंथों का संदर्भ देकर बताती थी कि बाल विवाह और महिलाओं को शिक्षित होने का अवसर न देने जैसी कुप्रथाएं पितृसत्तावादी पुरुषों द्वारा बनाई गई है। रमाबाई का एक महत्वपूर्ण योगदान था शारदा सदन, जिसकी स्थापना 11 मार्च अठारह सौ नवासी में चौपाटी बॉम्बे में हुई। उन्होंने विधवाओं और निराश्रित महिलाओं के लिए शारदा सदन खोला, जो उनका घर भी था और विद्यालय भी। रमाबाई ने इसे एक धर्मनिरपेक्षता शिक्षा के केंद्र के रूप में खोला था। शारदा सदन सदन की महिलाओं को आत्मविश्वासी और आत्मनिर्भर बनाने के लिए सिलाई, कढ़ाई, बढ़ई का काम, मिट्टी के बर्तन आदि बनाना, बागवानी, टोकरी बनाना जैसे काम सिखाए जाते थे। महाराष्ट्र में विधवाओं के लिए यह पहले पहला घर था, जिसके अलावा भारत में एकमात्र ऐसा संस्थान बंगाल में था। बॉम्बे में अनेक बुद्धिजीवियों और समाज सेवियों ने रमाबाई की भावना, संगठन क्षमता और राष्ट्र प्रेम की सराहना की और शारदा सदन को सहयोग दिया। इसके बाद 1890 में इसे पुणे में स्थानांतरित कर दिया गया, जिसके पीछे कुछ आर्थिक कारण थे। बॉम्बे में खर्च अधिक था। इस दूसरे रमाबाई चाहती थी कि इसे पुणे के रूढ़िवादी लोगों के बीच ले जाया जाना चाहिए ताकि वहाँ की महिलाएँ वहाँ की महिलाओं तक पहुँच बनाई जा सके। रमाबाई के कार्यों का भारी विरोध भी हुआ। उन्होंने वर्ष अठारह में ईसाई धर्म स्वीकार कर लिया था। एक और तो मिशनरी उनके कामों का विरोध करते थे क्योंकि धर्मनिरपेक्षता का पक्ष लेती थी, जबकि दूसरी ओर रूढ़िवादी हिंदू नहीं चाहते थे कि कोई विधर्मी महिला उनकी बेटियों को शिक्षा दे। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ईश्वर चंद्र विद्यासागर कौन थे? इसका राइट आंसर होगा उन्नीसवीं सदी के समाज सुधारकों में ईश्वर चंद्र विद्यासागर का प्रमुख स्थान है। उन्होंने भारतीय परंपरा की अच्छी बातों को आधुनिक पाश्चात्य विचारों से मेल कराने का प्रयास किया था। इनकी प्रारंभिक शिक्षा बंगाली विश्वविद्यालयों में हुई थी। सन 1841 से अठारह सौ इक्यावन तक ईश्वर चंद्र ने कलकत्ता के फोर्ट विलियम कॉलेज और संस्कृत कॉलेज में विविध पदों पर कार्य किया। इन्होंने पढ़ने और पढ़ाने के तौर तरीकों व कॉलेज की व्यवस्था में कई तरह के सुधार किए। वे शिक्षा के ढांचे को आधुनिक मूल्यों के रूप में बनाना चाहते थे। उनकी मान्यता थी कि संस्कृत और अंग्रेजी के साथ पढ़ाया जाए ताकि शिक्षित होकर विद्यार्थी आधुनिक विज्ञान को भी पढ़ सके और अपनी मातृभाषाओं के जरिए उसे समृद्ध कर सके। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सर सैयद अहमद खान के राष्ट्रवादी और एकतावादी विचारों का संक्षिप्त में विवरण देना है। इसका राइट आंसर होगा राष्ट्रवादी एवं एकतावादी विचार। सर सैयद अहमद खान अंग्रेज शासन के समर्थक के साथ साथ कट्टर राष्ट्रवादी भी थे। नौकरशाही की कठोर आलोचना करने से भी नहीं डरते थे और भारतीयों के प्रति ब्रिटिश अधिकारियों के दुर्व्यवहार की कटु निंदा करते थे। केंद्रीय व्यवस्थापिका सभा में व्यक्त किए अपने एक भाषण में उन्होंने कहा, राष्ट्र शब्द एक देश के सभी निवासियों पर लागू होता है। हिंदू, मुसलमान और ईसाई जो भी इस देश में रहते हैं मिलकर एक राष्ट्र का निर्माण करते हैं। सर सैयद ने विद्वान हिंदुओं और मुसलमानों से एकता का आग्रह करते हुए अठारह में कहा था कि हम दोनों भारत की हवा में सांस लेते हैं और गंगा यमुना का जल पीते हैं। हम दोनों भारत की धरती का अनाज खाकर जीवित रहते हैं। जीवन मृत्यु दोनों में हम एक साथ रहते हैं और भारत में हमारे निवास में दोनों को खूब बदल डाला है। हमारे शरीरों के रंग एक हो चुके हैं, हमारे हुलिये समान हो चुके हैं। मुसलमानों ने हिंदुओं के अनेक रीति रिवाजों को अपना लिया है तथा हिंदुओं ने मुसलमानों के आचार विचार की बहुत सी बातें ले ली है।
अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हंटर आयोग की सिफारिशों, हंटर आयोग की सिफारिशों का माध्यमिक शिक्षा पर क्या प्रभाव पड़ा? आयोग सिफारिशों से माध्यमिक शिक्षा का विस्तार हुआ, लेकिन गुणवत्ता का स्तर ठीक नहीं था। सरकारी नौकरी पाने के लिए अंग्रेजी शिक्षा की मांग बढ़ रही थी। नए स्कूल खोलने के लिए सरकार अधिक अनुदान देने लगी। प्रांतीय सरकारों ने भी विद्यालयों को अनुदान दिए। इससे गैर सरकारी विद्यालयों की संख्या काफ़ी बढ़ गई। प्राकृतिक शिक्षा के लिए गोखले के प्रयासों का वर्णन करना है, वेरी इंपॉर्टेंट। इसका राइट आंसर होगा सन 1906 में बड़ो, बड़ौदा के शासक गायकवाड़ ने समूची रियासत में प्राथमिक शिक्षा अनिवार्य कर दी थी। गोखले ने भी विधान परिषद में कहा कि देश भर में प्राथमिक प्रारंभिक शिक्षा को निःशुल्क और अनिवार्य करने की दिशा में कदम उठाया जाए। उन्होंने कहा कि अनिवार्य शिक्षा पहले लड़कों पर तथा बाद में लड़कियों पर लागू की जाए। उनका आशय प्रारंभिक शिक्षा छः से दस वर्ष तक के बच्चों के लिए निःशुल्क व अनिवार्य हो। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न है, राष्ट्रीयता की भावना का विकास कैसे हुआ? वैसे तो राष्ट्रीय अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद 1902 तक के बीच का भारत में राष्ट्रीयता का विकास धीरे धीरे बढ़ ही रहा था। लॉर्ड कर्जन के सुधारों से भारतीय लोग खुश नहीं थे। उनके हर सुधार को लोग शक की दृष्टि से देखने लगे थे। परिणाम स्वरूप भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से भी अधिक ताकतवर बन गई। दादाभाई नौरोजी, लोकमान्य तिलक, चितरंजन दास, गोपाल कृष्ण गोखले और एनी बेसेंट के नेतृत्व में व्यक्तियों ने राष्ट्रीय संघर्ष शुरू कर दिया था। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न है, राष्ट्रीय शिक्षा की विशेषताएं क्या है? डीएलएड 2019 में क्वेश्चन आया है, वेरी इंपॉर्टेंट। आधुनिक शिक्षा के साथ राष्ट्रीय शिक्षा का भी प्रसार होता गया। नई शिक्षा संस्थाएं खुली जिनका उद्देश्य राष्ट्रीय शिक्षा था। ऐसी संस्थाओं की मुख्य विशेषताएं थी। पहली है शिक्षा का प्रबंधन भारतीय लोगों के हाथ में हो। दूसरा है संस्थाओं और शिक्षकों में त्याग की भावनाएं हो। नंबर तीन पर है धार्मिक शिक्षा की व्यवस्था हो। नंबर चार पर है भारतीय जनता की सांस्कृतिक आवश्यकताओं के अनुरूप पाठ्यक्रम हो। नंबर पाँच पर है प्राच्य शास्त्रीय भाषाओं का अध्ययन हो ताकि लोग प्राचीन परंपराओं के प्रति सम्मान और प्रेम प्रकट कर सके। नंबर छः पर है कम फीस हो। नंबर सात पर है आधुनिक भारतीय भाषाओं का भी अध्ययन हो। नंबर आठ पर है व्यावसायिक शिक्षा की व्यवस्था हो ताकि लोगों को रोजगार की शिक्षा भी मिलती रहे। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारत में अंग्रेजों भारत में अंग्रेजी शिक्षा के गुण व दोष लिखिए। तो अंग्रेजी शिक्षा का क्या प्रभाव पड़ा भारत में? तो भारतीय नेताओं एवं शिक्षा विशारदों के विचार में अंग्रेजों की शिक्षा नीति तथा अंग्रेजी शिक्षा पद्धति भारत के लिए सर्वथा अनुपयुक्त, अहितकर एवं राष्ट्र विरोधी थी। इसके विपरीत भारत के अंग्रेज शासकों के कथनानुसार अंग्रेजी शिक्षा तथा शिक्षा अंग्रेजी भारत के लिए सर्वश्रेष्ठ वरदान थी। निम्नलिखित तथ्यों पर विचार करने से हम जान सकेंगे कि इन दोनों दृष्टिकोणों में कितना सत्य है।
आगे देखते हैं भारत में अंग्रेजी शिक्षा के लाभ क्या क्या हैं। पहला लाभ है पाश्चात्य ज्ञान एवं अज्ञान के संपर्क। भारत समय गुजरने पर अपनी प्राचीन संस्कृति तथा सभ्यता को भूलता जा रहा था। अंग्रेजी शिक्षा प्रणाली को अपनाकर पाश्चात्य साहित्य एवं विज्ञानों से भारतवासियों ने परिचय प्राप्त किया और उन्नति के पथ पर अग्रसर हुआ। नंबर दो पर है भारतीय समाज का आधुनिकीकरण। अंग्रेजी शासन की स्थापना के समय भारतीय समाज की दशा बहुत ही शोचनीय थी। यहाँ पर सती प्रथा, शिशु हत्या, बाल विवाह, अस्पृश्यता आदि हानिप्रद कुरीतियाँ प्रचलित थी। अंग्रेजी शिक्षा तथा सभ्यता से प्रभावित होकर भारतीयों ने समाज को एक नया रूप प्रदान किया। नंबर तीन पर है साहित्य एवं सांस्कृतिक जागृति। देश में बौद्धिक जागरण प्रारंभ हुआ, प्रांतीय भाषाओं का भी विकास हुआ। नंबर चार पर है वैज्ञानिक पद्धति। अंग्रेजी के द्वारा भारत में वैज्ञानिक विषयों की शिक्षा दी जाने लगी। अठारह सौ सत्तानवे में जगदीश चंद्र बोस ने भौतिक विषयक अपनी खोजों से यूरोप के विद्वानों को आश्चर्यचकित कर दिया। फलतः भारतीयों में यह आत्मविश्वास जागृत हुआ कि वैज्ञानिक क्षेत्र में भी प्रगति कर सकते हैं। नंबर पाँच पर है ललित कलाओं की उन्नति। भारत सरकार ने मुंबई, मद्रास, कोलकाता और लाहौर में कला विद्यालय स्थापित करने भारतीय कलाओं को पुनर्जीवित किया। नंबर छः पर है शिक्षा प्रचार के नवीन साधन। अंग्रेजों ने अपनी शिक्षा प्रणाली के अंतर्गत मुद्रणालयों, पुस्तकालयों, वाचनालयों, रेडियो, चलचित्रों आदि को महत्वपूर्ण स्थान दिया। नंबर सात पर है भारतीय पुनर्जागरण। अंग्रेजी शिक्षा द्वारा भारतीयों के विचारों तथा दृष्टिकोणों में अमूल परिवर्तन आया। परिणाम स्वरूप भारत में इसी प्रकार की मानसिक प्रगति हुई जैसे कि यूरोप में पंद्रहवीं व सोलहवीं शताब्दियों में पुनर्जागरण के समय हुई थी। भारत में अंग्रेजी शिक्षण प्रणाली से हानियाँ। यह सर्वमान्य है कि मैकाले द्वारा प्रारंभ की गई शिक्षा प्रणाली समयानुरूप नहीं है। गांधी जी के ने अनुभव किया कि प्राचीन शिक्षा प्रणाली वास्तविकता से दूर और वैकल्पिक है। उन्होंने कहा कि वर्तमान शिक्षा प्रणाली बेकार ही नहीं बल्कि हानिकारक भी है। अधिकांश छात्र अपने परिवार के लिए निरर्थक सिद्ध होते हैं और वे उनका उसका भी लाभ नहीं उठा पाते जिसके लिए वे उपयुक्त हो सकते थे। इसमें बुरी आदतें विकसित होती है और वे नागरिक जीवन अपनाते हैं जिसमें शिक्षा का नितांत अभाव होता है। गांधी जी के विचार में शिक्षा प्रणाली किसी भी प्रकार देश की आवश्यकताओं के अनुरूप नहीं है। अंग्रेजी उच्च शिक्षा का माध्यम है कि जिससे कोई भी शिक्षित और असंख्य अशिक्षित लोगों में भारी अंतर आ गया है। उनका विचार है कि हम बच्चों के मस्तिष्क को विभिन्न जानकारियों के बोझ से भर देते हैं और कभी नहीं सोचते कि इसका उनके विकास में कोई संबंध है अथवा नहीं। अब हमें इसे समाप्त कर देना ही चाहिए और शिक्षा मूल रूप से मूल रूप में क्रियात्मक ढंग की देने की व्यवस्था करनी चाहिए। नंबर वन पर है, अंग्रेजों द्वारा चलाई गई शिक्षा पद्धति भारतीय नहीं है। श्री अरविंद ने लिखा है कि दुर्भाग्यवश भारत में सौ वर्षों से अधिक समय से वह शिक्षा चल रही है जो भारतीय नहीं है। यह शिक्षा पश्चिमी ढंग की है और इसे भारतीय परिस्थितियों के अनुरूप भी नहीं बताया गया है। वास्तव में अंग्रेजी शिक्षा का कोई अर्थ नहीं है क्योंकि इसमें कोई अर्थ सिद्ध नहीं होता। यह हमारी भौतिक परिस्थितियों के अनुरूप नहीं है, इसलिए हमें इससे कोई लाभ नहीं हो पाता है। अंग्रेजी शिक्षा ने विभाजित भारत को भी विभाजित किया है, जहाँ बहुत सी जाति प्रथा है वहाँ एक और जाति को जन्म दिया है। नंबर दो पर है ग्राम प्रधान देश के लिए हानिकारक शिक्षा प्रणाली। भारत एक देश है जिसमें गांवों की संख्या अधिक है, इसलिए यह शिक्षा प्रणाली उपयुक्त नहीं है जो गांवों की आवश्यकताएं पूरी नहीं कर सकती। तो दोस्तों ये थे वो सारे प्रश्न जिनसे आप अपने पंद्रह नंबर पक्के कर सकते हैं। आप इन सारे प्रश्नों को वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न हैं सारे, तो आप इनको याद कर लें अच्छे से। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन प्रेस कर दें और अपने सभी दोस्तों में शेयर जरूर करें। हमारे चैनल पर दोस्तों Bstc से रिलेटेड जो हर प्रकार की अपडेट्स हैं वो सबसे पहले प्रोवाइड करवाई जाती है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएँ।